अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आज मैं ये वॉइस ओवर कर रही हूँ नए घर से। मेरी सिस्टर किसी ने पूछा था कि नया घर आपका अपना है ये रेंट पे तो रेंट पर ही है। और एक सिस्टर ने पूछा था कि आपने चेंज क्यों किया? वो इसलिए था कि बारिश की वजह से वो इतना टपक रहा था। मैंने पीछे कुछ व्लॉग्स में आपसे शेयर भी किया था कि मेरे रूम का मसला बहुत ज़्यादा हो रहा था। सोने की भी जगह नहीं बच रही थी। अच्छा मैं दिखा रही हूँ भाई, हम लोगों का शिफ्ट करने का था तो भाई जिस घर में हमने शिफ्ट करना था, वहाँ के मालिक मकान की नींद ही नहीं पूरी हुई थी। तो फिर हमारे तोते कहते हैं, चलो हम बाइक चला के ना प्रोटेस्ट करके आते हैं। <laughs> तो ये रोज़ इसी तरह ही चढ़ जाते हैं, पहियों में घूम जाते हैं। मैंने आपको दिखाया था ना, आज मैंने इस वाले को बाहर निकाला है। मैंने कहा, तुम जो ना, वो शरारती हो गए हो। अच्छा ये जानवरों की भी यही आदत होती है, नए घर में आते हैं ना तो एडजस्ट नहीं होते, इनका पिंजरा आया हुआ है तो गर्दनें घुमा घुमा के देख रहे हैं। इवन कि जब हम सामान शिफ्ट कर रहे थे ना, तब भी एक चूचा बाहर यूँ तो ऑन कर के कह रहा था कि ये क्या हो रहा है और मतलब थोड़े से डर भी जाते हैं ये। अच्छा वो जो छोटे छोटे से ऑस्ट्रेलियन तोते होते हैं ना, उन्होंने अंडे दिए हुए थे, उसमें से एक बेबी निकला है। तो बस यही सब कुछ चल रहा है। अच्छा जी, ये जो है ना, पता नहीं भाई को कोई काम करना था और उसका काम इससे पहले कि मैं नए घर में शिफ्ट करती और फिर यहाँ पे आने के बाद मशीन को पता नहीं कितना टाइम लगता है री ओपनिंग के लिए। हालांकि मैंने वैसी की वैसी मंगवाई है, खोल के नहीं मंगवाई है। लेकिन और मज़े की बात है, अभी जो मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ उसी के ऊपर बैठ के कर रही हूँ। <laughs> सामान की सेटिंग में थोड़ा टाइम लगेगा, आप लोगों को पता है ऐसा ही होता है जब हम शिफ्टिंग करते हैं। अभी तक अम्मी जो है ना वो उसी घर में है। होता ये है कि हम सामान पहले थोड़ा सा भिजवा देते हैं, फिर अगला बंदा आके यहाँ सेटिंग कर लेता है, फिर दूसरा अम्मी घर पे होती हैं, तो वो बुज़ुर्गों की तो ये शुरू से ही आदत है कि जब तक घर पूरा खाली नहीं होता ना तो वो वहाँ से नहीं निकलते, अलविदा करके आते होते घर से। तो मैंने आपको बता दिया हम लोगों ने शिफ्टिंग क्यों की थी और मैंने नियर बाय एरिया में ही किया है, थोड़ा दूर नहीं हुए। अब अल्लाह खैर की कल से दोबारा से स्कूल्स ओपन हो जाएंगे, रूटीन वैसे ही आ जाएगी। मैंने इसीलिए धड़ाधड़ ड्रेसिंग मेनिया के ऊपर भी वीडियोज़ अपलोड की हैं, व्लॉग्स तो आते ही रहेंगे आपको पता है ना। अच्छा अगर वॉइस आपको थोड़ी सी ऐसी लग रही है ना कि दबी दबी सी है तो आपके सामने ही सिचुएशन है, यहीं से मैं खड़ी होके और यहीं पे सामान के अंदर मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। अभी तक तो ये हाल है कि बंदे को जगह मिले और बस ठुस होके गिर जाए कहीं पे। <laughs> यही वाली सिचुएशन चल रही है। हफ्ता दस दिन लगने हैं सेटिंग होने में। आ जब इंसान का अपना घर होता है ना तभी ठीक होता है, जब वो किराए के घरों में आ जाते हैं ना तो फिर यही हाल होता है, सामान चुकोते उधर, सामान चुकोते उधर, इसको बोलते हैं टपरी वास वाली ज़िंदगी। अच्छा जी, ये वाला मैंने हुक भी स्टिच कर लिया है। मैंने कहा इससे पहले कि मुझसे शिकायतें हों कि काम तेनू क्या सी तू करके नहीं दिता, तो मैंने ये बकल इसमें लगा दिया। फिर इसके बाद हम लोगों ने सामान की शिफ्टिंग करनी शुरू की थी। सबसे आखिर में मैंने ये जो मेरे टेबल्स के ऊपर सामान है, बल्कि ये बोरा मेरे सामने पड़ा हुआ है, लेकिन मैंने इसे खोलना तब है, फ्लोर जो है ना वो थोड़े से ऐसे गंदे गंदे हुए हैं, सरफ से धोने पड़ेंगे, तो वो अब पहले सामान सेट कर लूँ फिर इसके बाद। अच्छा ये वाला पर्पल सूट मुझे सिस्टर बार बार कह रही हैं, तो देखें आपके सामने ही है सिचुएशन। इसकी शलवार जो स्टिच हुई है वो मुझे कहती हैं पहन के दिखा दें कि भाई उसकी लुक कैसी आती है, तो जब तक कुर्ती नहीं स्टिच होगी तो पूरा ड्रेस मैं नहीं करके दिखा सकती। अब इंशाल्लाह सेटल डाउन हो गए हब्स अभी भी बहुत ज़्यादा है। अच्छा जी, एक सिस्टर मुझे कह रही थी कि आप इसके ऊपर कौन से थ्रेड यूज़ करती हैं अपनी जोकी मशीन के ऊपर? तो मैं पतले वाले नहीं करती क्योंकि मेरे कमरे में पंखा फुल चल रहा होता है तो वो जो पतले वाले धागे होते हैं ना पोलिस्टर के बारीक बारीक से, अमूमन जो आपने देखे होंगे दुकानों के पास, वो जो है ना वो उड़ रहे थे तो उलझ रहे थे और बाबा टूट रहे थे तो मेरे में इतनी हिम्मत नहीं बार बार थ्रेडिंग करती रहूँ। अब एक नलकी ख़त्म हुई, दो नलकियाँ ख़त्म हो गई थी, भाई से फिर मैंने चेंज करवाया। यानी सदर भिजवा के उनसे मंगवाई थी। एक किलो के हिसाब से या किलोग्राम या पाव के हिसाब से मिलती हैं तो छोटी नलकियाँ मंगा लेती हूँ मेरे छः महीने मैंने कौन सा इतना काम करना होता है। मैंने कहा अगर अभी भी मालिक मकान ने घर नहीं ना खोला <laughs> तो मैं ये पिंक वाले की भी स्लीव्स लगा लूँगी। लेकिन वो उन्होंने घर खोल लिया था। तो फिर लॉक, हालांकि की हमें दे दी थी, अंदर से उन्होंने डबल डबल लॉक लगाए हुए थे। तो बस फिर ऐसा ही होता है ना, आजकल आपको पता है सिक्योरिटी ऐसे ही चलती है। फिर मैंने एक बोरा मंगाया, मैंने कहा इसमें वो सामान रखूँगी कि जो मुझे जाके फ़ौरन वहाँ खोलना है। एक में मैंने ट्राईपोड्स वगैरह रख दिए थे, सारे स्टैंड्स वगैरह रख दिए थे ताकि टुटम फुटम ना हो। टुटम फुटम तो यकीनी हुई होगी। किचन सेट हो गया है, बच्चों का रूम आधे से ज़्यादा सेट हो गया, मेरा भी हो ही गया। अब अम्मी आ जाती हैं ना तो देखते हैं उन्होंने बेड बिछवाना है या फिर चारपाई। हाय थक गई। अच्छा जी, मेन चीज़ मेरी ये थी कि ये वाली जो है ना सिल्वर स्टार, इस आयरन का भी पूछते हैं। अच्छा कल एक ना कमेंट आया था, मैंने आधी रात को व्लॉग अपलोड किया था तो जी इतने व्लॉग नहीं अच्छा, मैं तो खैर उनको ब्लॉक कर देती होती हूँ जिनको मेरी वीडियोस देख के कोई परेशानी होती है। देखें बुलावा कोई नहीं देता, दावत कोई नहीं देता। मैं ये भी नहीं कहती भाई कि मेरे व्लॉग के चैनल को सब्सक्राइब करो, भरा पड़ा है व्लॉग्स के साथ पूरा यूट्यूब। तो आपको ऐसे लोगों को मेरी तरफ से सलाह है, आप औरों को जहाँ पे आपको अच्छा लगता है या फिर अच्छी वीडियोस ख़ुद अपलोड कीजिए, ताकि जब आपको फिर क्रेडिट मिलता है ना तो खुशी मिलती है। तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बहरहाल जो मैं हूँ वो मैं दिखाती हूँ, जो मैं नहीं हूँ <laughs> मुझे क्या दिखाने की ज़रूरत है। यहाँ पे मैं थ्रेड चेंज करती, अच्छा मेरा सांस क्यों फूल रहा है, इस वजह से कि aneela थक गई है, बुरे तरीके से थक गई है। और यहाँ पे ये जो है ना, मैंने कहा जो कि मशीन जाने से पहले पहले, जो कि बोलती रहती हूँ मैं इसको, ये ओवरलॉक मशीन है भैया, इसका मैं धागा चेंज कर लूँ। गंदी हुई हुई थी, मैंने पीनों से कहा था कि थोड़ा ना गीला कपड़ा करके इनके ऊपर फेरो, साफ़ हो जाए, ताकि मैं वहाँ जाऊँ तो फिर इसको ऐसे सेटल डाउन कर दूँ। बल्कि मुझे याद है जो बोर्ड आपको पीछे नज़र आ रहा है ये वही है अभी तक। मैंने भतीजे से कह के भेजा था मेरा लाइट सिस्टम उतार के ले आइयो, क्योंकि अब मैं दोबारा पीछे नहीं जा रही। ऐसा ही होता है अमूमन, ऐसा होता है कि घर जब शिफ्ट हो रहा होता है या तो मैं बाहर ही होती हूँ, आउट ऑफ द सिटी होती हूँ। ये पहली दफ़ा है कि मैंने पूरी शिफ्टिंग देखी है। शिफ्टिंग करने से ना मेरे पता नहीं क्या हो जाता है। और वैसे भी उस घर में बाबा की डेथ हुई थी ना, तो वो थोड़ा सा और सेंटिमेंट्स हैं कि अब्बू के साथ अटैचमेंट थी उस घर के अंदर, तो इस वजह से। अच्छा जी, इसके करने के बाद थोड़ा सा नाश्ता तो हमने पहले ही कर लिया था, तो ये खाना पका हुआ था घर का। अब रात का तो बिरयानी बाहर से ही आएगी ना <laughs> हम लोगों ने कहा हमने बिरयानी खानी है, चाय मुझे पहले ला दी, फिर रोटी ला के दे दी, सालन आधे घंटे बाद ला के दिया। बोटियाँ छोटियाँ खाने का मेरा मन नहीं चाहता। चलें जी, आप भी बिस्मिल्लाह करें, मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे तो याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।